क्या यूक्रेन में लड़ने के लिए अब रूस सीरिया से भाड़े पर सैनिक ला रहा है आपको बता दें कि यूक्रेन पर रूस के हमले के अब 5 हफते बीच चुके हैं पर लड़ाई अभी भी जारी है रूस की सैना ने पिछले हफते बताया कि इस संगर्ष में तब तक 1351 स मारे जा चुके थे हाला कि वेस्टन केंट्रेस का मानना है कि असली आकड़े इससे कई हजार जादा है नेटों का नुमान है कि जब से लड़ाई शुरू हुई है तब से अब तक रूस के 7-15,000 सैनिक मारे जा चुके हैं अब क्यूंकि रूस की सरकार नहीं चाहती कि यूक सीरिया वैसे ही जगहों में से एक है इस लड़ाई में शामिल होने यूक्रेन जा रहे सीरिया के एक फाइटर ने बताया कि रूस फाइटर्स को दो तरह के कॉंट्रेक्ट पेश कर रहा है फ्रेंट लाइन पर लड़ने के लिए 7,000 डॉलर दिये जा रहे हैं वहीं सीरिया की वो फाइटर आगे बताते हैं कि वो ऐसे कम से कम 200 लोगों को जानते हैं जिनोंने वहां जाने के लिए अपलाई किया है उन्होंने ये भी कहा कि 80% लोग सिर्फ खाने के जुगार के लिए यूक्रेन जाना चा रहे हैं वहीं दूसरी और यूक्रेन ने भी ये कहा है कि रूस ने सीरिया में फाइटर्स को भरती करने के लिए 14 रिक्रूप्मेंट सेंटर खोले हैं ये सेंटर्स सीरिया की राजजानी दमिश्क, अलेपो, हमरक्का और दीर अलजोर में खोले गए हैं अब जाने कि आखिर रूस सीरिया से ही क्यों फाइटर्स ला रहा है तो इसके पीछे दो बड़े रिजन्स हैं पहला तो ये है कि रूस इस लड़ाई में सीरिया के वैसे गरीब लोग जिनके पास खाने तक को पैसा नहीं है उनको पैसा देकर लड़ने के लिए यूक्रेन ले जा रहा है क्योंकि सीविल वार के बाद अब यूक्रेन संकट से वि जादा मेंगे हो गए हैं और रूस के लिए यूक्रेन से लगने जा रहे एक फाइटर ने बताया कि मेरा परिवार नहीं चाहता कि हम वहाँ जाए लेकिन पैसे के लिए मुझे वहाँ जा नहीं होगा उन्होंने कहा कि अनुमान है कि हम वहाँ जाने वाले 90 प्रतिशत और दूसरा रीजन ही है कि 2016 में जब सीरिया में सीविल वार्ट चल रही थी तब रूस ने वहाँ की सरकार को अपना एहम समर्थन दिया था इसकी वज़े से बशर अल-असत की सरकार और वहाँ की सैना को काफी सहारा मिला था वही रूस के सरकारी न्यूस चैनल ज्वेजदा टीवी के एक खबर में ये दावा किया गया है कि सीरिया की सैना अब रूस के उस पुराने एहसान का बदला चुकाना चाहती है जो कभी रूस ने उस पर किया था आज की वीडियो में इतना ही आप देख रहे थे ग्लोबल नाव 24-7 वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले मैं तुशार धन्यवाद